दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम conic section में दोस्तों पैराबोला का ही पार्ट हम लेकर आए हैं और इसके पहले वाला लेक्चर मेरा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज जो मैं लेक्चर लेने वाला हूं उसमें आज मैं एक्सरसाइज नंबर 7.1 का क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर 14 का पार्ट कवर कराऊंगा और ज़रूर इस वाले पार्ट से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके पेपर में आने के चांसेस है और इसके पहले वाला ही पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। हम देखो क्वेश्चन को थोड़ा हमें समझने की ज़रूरत है। अगर एक बार हमें क्वेश्चन सिस्टमेटिक वे में समझ में आ गया तो हम फटाफट चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो यहाँ for the parabola three y square which is equal to sixteen x, find the parameter of the point something and something. हमें मतलब पैरामीटर्स फाइंड आउट करना है। देखो सबसे पहली बात है कि मैं पहला क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, दूसरा आप सॉल्व करना। थ्री कॉमा माइनस फोर है। हमें जो गिवन पैराबोला दिया है three y square sixteen x, तो पहला तो काम यही होता है कि आपको क्या करना है, फोर ए का वैल्यू निकालना है। ये हमने थ्री वहां पे भेज दिया, समथिंग है। अब हमें क्या करना है, इसको कंपेयर करना है। कंपेयरिंग अबो इक्वेशन विथ, इससे कंपेयर करूंगा y square which is equal to four a x. अब मैं इससे अगर कंपेयर करूंगा तो यहाँ पे four a which is equal to कितना होगा दोस्तों, सिक्सटीन बाय थ्री, और ए इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, सिक्सटीन है, थ्री है, ये फोर यहाँ नीचे आ जाएगा। देन ए इक्वल टू क्या होगा, फोर वन जा फोर फोर जा, तो फाइनली क्या होगा फोर बाय थ्री। तो ये आपको ए का वैल्यू समझ में आ गया। अब दोस्तों हमें क्या करना है, ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया, हमें पैरामीटर्स फाइंड आउट करना है। पैरामीटर्स मतलब हमें इनडायरेक्टली टी निकालना है। अब पैरामीटर के दो फॉर्मूले इसके लिए, S x equal to A t square, please ये याद रखना, और y equal to two a t. तो ये इसका पैरामीट्रिक फॉर्म है, आपको याद होना चाहिए। ये इक्वेशन प्लीज अभी याद कर लो, बहुत ही सिंपल सा, ए टी स्क्वायर और टू ए टी। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो x का जो वैल्यू है दोस्तों, अगर इसकी अगर आप बात करोगे तो पहला वैल्यू x है और दूसरा वैल्यू y है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं x की बात करूँ तो x कितना है दोस्तों, थ्री है, ये कितना a है, t का वैल्यू, हाँ a का वैल्यू हमें पता है फोर बाय थ्री, और दोस्तों ये क्या है टी स्क्वायर। ये थ्री यहाँ पे आएगा तो थ्री, देखो ये वाला पार्ट यहाँ पे आएगा ऊपर और ये वाला पार्ट यहाँ पे नीचे आएगा, और यहाँ पे क्या होगा टी स्क्वायर, तो ये nine by four t square है। और समथिंग दोस्तों अगर मैं चाहूँ तो ये स्क्वायर यहाँ पे लूँगा तो स्क्वायर रूट होगा नाइन बाय फोर और इसका answer three by two plus minus आएगा। अब ये हमारे पास आंसर है। और सेम अगर मैं यहाँ से देखूँ y का वैल्यू कितना है दोस्तों, माइनस फोर, टू ए का वैल्यू कितना है दोस्तों, फोर बाय थ्री और इंटू टी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, टी अकेला रख रहा हूँ, माइनस फोर, थ्री नीचे है ऊपर आ गया, two into four, four four cancel हो गया तो minus three by two which is equal to T. ये भी एक आपका पार्ट हो गया। अब दोस्तों देखो, अगर आप ध्यान से दोनों को ऑब्जर्व करोगे तो एक चीज़ आपको एक कंक्लूजन पे आप पहुँच सकते हो कि दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है दोस्तों। देखो माइनस थ्री बाय टू और यहाँ पे भी, तो फाइनली आप बता सकते हो दोस्तों द वैल्यू ऑफ टी जो दोनों में है माइनस थ्री बाय टू। तो ये इसका क्या है दोस्तों, पैरामीटर है। तो इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से आप चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आप यहाँ पे देखोगे find the focal distance of a point on the parabola. देखो ये पैराबोला है सिक्सटीन एक्स गिवन। अब दोस्तों यहाँ से सबसे पहला आंख बंद करके पहला काम तो वही करना है दोस्तों, इसको हमें क्या करना है, इससे कंपेयर करना है। सेम वो लाइन आप वैसा पूरा का पूरा लिखो, और मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ फोर ए इक्वल टू, चलो लिख ही देता हूँ। यहाँ पे देखो लिख रहा हूँ comparing above equation with y square equal to four a x, ये आपने लिखा। अब यहाँ पे क्या आएगा, four a which is equal to यहाँ पे sixteen, then a equal to sixteen divide by four, then a equal to यहाँ पे फाइनली आंसर कितना आएगा फोर। ये भी आपको समझ में आ गया। अब दोस्तों कुछ कंडीशंस दिया है, यहाँ पे कंडीशंस क्या दिया है पता है, ordinates, ordinate is two times the abscissa दिया है दोस्तों। Ordinate is two times abscissa, मतलब ऑर्डिनेट मतलब दोस्तों y होता है, y टू टाइम मतलब टू, और एब्सिसा, एब्सिसा मतलब x होता है। तो ये फाइनली हमें क्या किया है दोस्तों, कंडीशन दिया है। आपको क्या करना है, ये इसे आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट रखो और इसे आप इक्वेशन नंबर सेकेंड रखो, सेकेंड वाले को आप फर्स्ट वाले में पुट कर दो। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे अगर आप पुट करते हो तो क्या दिखाई देता है दोस्तों, अगर आप इन केस अगर आपने समझो ये वाला इसके अंदर पुट किया तो क्या दिखाई देगा आपको, क्या मिलने के चांसेस हैं। देखो सबसे पहली बात है कि हमें क्या फाइंड आउट करना है दोस्तों, फोकल डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। अगर सपोज मैंने इसके अंदर पुट किया तो हमें फोकल डिस्टेंस का एक्चुअल में फॉर्मूला क्या है पहले ये देख लो। फोकल डिस्टेंस फॉर्मूला क्या हो सकता है दोस्तों, फोकल डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, और इस वाले पैराबोला में अगर कभी भी आप फोकल डिस्टेंस ले रहे हो तो x प्लस ए आएगा, ये इसका फोकल डिस्टेंस है। मतलब a तो अपने पास है, बस अपने को मेहनत किसके लिए करना है, x के लिए। कुछ मत सोचो यार, सेकंड वाले इक्वेशन को फर्स्ट में पुट करो, देखो x आपको मिल जाएगा। तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ put equation second in equation first, Put equation second in equation first. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे सेकंड वाला कौन सा है भाई, ये देखो आप, इसको फर्स्ट में पुट करना है, y equal to two x है, ये y की जगह पे पुट कर दो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू एक्स का स्क्वायर और ये क्या है दोस्तों सिक्सटीन एक्स, टू का square four x square sixteen x, four x square minus sixteen x which is equal to zero. Four x बाहर लेंगे तो यहाँ पे एक्स माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, फोर के टेबल में सिक्सटीन फोर टाइम में आता है which is equal to zero, then four x which is equal to zero, then x minus four equal to zero, four वहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा, जीरो ही रहेगा, then x equal to zero और एक्स इक्वल टू फोर। तो दोस्तों यहाँ पे फोकल डिस्टेंस हमें दो मिला है। अगर मैं यहाँ पे फाइंड आउट करूँ at x equal to zero तो फोकल डिस्टेंस क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं जीरो रखता हूँ, ए का वैल्यू कितना है दोस्तों फोर है, तो फाइनली क्या आएगा दोस्तों फोर यूनिट्स। और सेम अगर मैं at x equal to four पे अगर मैं फोकल डिस्टेंस अगर मैं फाइंड आउट करने की कोशिश करूँ तो मेरा आंसर कितना आएगा दोस्तों, यहाँ पे देखो x प्लस ए, एक्स का वैल्यू कितना है दोस्तों फोर प्लस ए का वैल्यू भी फोर है, तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना आएगा दोस्तों एट यूनिट्स। देखो बहुत ही सिंपल तरीके से सम सॉल्व हो गया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट की ओर। Yes, question number eight. Question number eight को अगर हम पढ़ने की कोशिश करें तो भाई ये किस तरह का क्वेश्चन है, find the coordinates of the point, मतलब अपने को एक्स वाई निकालना है, कोऑर्डिनेट्स मतलब एक्स वाई फाइंड आउट करना है of the parabola. Also find the focal distance, मतलब अपने को एक्स प्लस ए भी निकालना है। और पहला क्वेश्चन है दोस्तों y square which is equal to twelve x, और यहाँ पे इन्होंने हुज पैरामीटर, पैरामीटर मतलब टी हमें दिया है वन बाय थ्री। देखो भाई सबसे पहली चीज़ है, सबसे पहला काम है अपने को ए निकालना है। तो देखो ये y square which is equal to twelve x, equation number first. हमें क्या करना है दोस्तों, comparing above equation with y square which is equal to four a x. अगर मैं इसे कंपेयर कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, four a which is equal twelve, a equal twelve divide by four which is equal to three. A का वैल्यू आ गया। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है दोस्तों, coordinates, coordinates of the point, coordinates of the point हमें क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है। तो देखो भाई x equal to parametric form वाला इक्वेशन लिख दो, x इक्वल टू क्या था ए टी स्क्वायर और यहाँ पे क्या था टू ए टी, इससे आपको कोऑर्डिनेट्स मिल जाएगा। अब देखो दोस्तों x which is equal to a कितना है दोस्तों, ए थ्री है तो यहाँ पे थ्री आया, टी कितना है दोस्तों, टी वन बाय थ्री का स्क्वायर है, तो फाइनली ये थ्री ऐसे ही रहेगा वन बाय नाइन और थ्री वन जा थ्री थ्री जा, तो फाइनली x का वैल्यू क्या आया दोस्तों वन बाय थ्री।
ये x का वैल्यू आया। Y का वैल्यू कैसे निकालेंगे दोस्तों, y equal to to ऐसे ही है, a का वैल्यू कितना है थ्री है, और t का वैल्यू कितना है दोस्तों, the value of t one by three, three three cancel हो गया, देन y इक्वल टू कितना आएगा। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद x और y मिल गया, मतलब अपने को कोऑर्डिनेट्स मिल गए। कोऑर्डिनेट्स आपको क्या मिले, one by three comma two. और हमें क्या निकालना है दोस्तों, फोकल डिस्टेंस। अब देखो भाई फोकल डिस्टेंस निकालना कितना इजी है। फोकल डिस्टेंस फॉर्मूला याद है सभी को? यस सर याद है, x प्लस ए। तो क्या आएगा दोस्तों, x कितना है दोस्तों वन बाय थ्री, a कितना है दोस्तों थ्री, तो वन थ्री थ्री ज़ा नाइन बाय थ्री मतलब टेन बाय थ्री यूनिट्स हो गया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है। फिर से for the parabola y square which is equal to four x, given equation of parabola, equation number first. वही पहले मैं कुछ पढ़ भी नहीं रहा हूँ, बस इसको कंपेयर करके ए का value, comparing above equation with y square equal to four a x, then four a which is equal to 4, then a equal to 4 divided by 4, then a equal to 1. पहला स्टेप तो क्लियर। अब दोस्तों ये होने के बाद find the coordinate of the point. हमें कोऑर्डिनेट ऑफ द पॉइंट फिर से फाइंड आउट करना है, मतलब अपने को x और y की जरूरत है। एंड फोकल डिस्टेंस दिया है दोस्तों, हमें क्या दिया है, फोकल डिस्टेंस। भाई फोकल डिस्टेंस हमें दिया हुआ है, कितना दिया है दोस्तों, 17 दिया है। फोकल डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, x प्लस ए। तो ये अगर हमें 17 दिया है, ये x है और a का वैल्यू भी हमें 1 पता है, then x equal to 17 minus one, then x equal to दोस्तों 16, x का वैल्यू आ गया। अब बस हमें क्या करना है, कोऑर्डिनेट्स निकालना है, तो y निकालना होगा। क्या करना है दोस्तों, इस वैल्यू को आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर दो। तो put x equal to 16 in equation number first. तो देखो यहाँ पे y स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, ये फोर ए है, x की जगह पे क्या आएगा दोस्तों 16, then y square which is equal to, अगर मैं यहाँ पे एक सेकेंड ना, यहाँ पे 4 है दोस्तों, 4, 16 4 जा 64 होगा, then y equal to under root of 64, then y equal to plus minus of कितना आएगा दोस्तों 8। अब यहाँ पे जो भी आंसर आया प्लस माइनस ऑफ 8, तो इससे हमारे पास दो कोऑर्डिनेट्स मिले। पहला देखो, पहला जो y का जो वैल्यू है दोस्तों एक बार प्लस एट है और y का वैल्यू एक बार माइनस एट है, और दोनों ही केस में x का वैल्यू क्या आएगा 16 16। Are the coordinates Coordinates of the, uh, point of given parabola, ऐसे आप लिख सकते हो। अब देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 की ओर बढ़ रहे हैं। धीरे धीरे अगर आप देखोगे तो हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं और हमारे अंदर कॉन्फिडेंस का लेवल बढ़ते जा रहा है। Find the length of the latus rectum. सीधी सी बात है भाई, लेटस रेक्टम है तो पैराबोला कौन सा है, y square equal to four x. तो हमें लेटस रेक्टम के बारे में पता है दोस्तों। Passing through the point something and something. देखो सबसे पहली बात, y square equal to four a x, ये हमारा गिवन है, गिवन इक्वेशन। अब देखो दोस्तों हमें पॉइंट्स दिया है, पैराबोला जो है हमारा, parabola passing through point two comma minus six, इसका मतलब ये है, ये x है और ये क्या है दोस्तों y। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे पता है, y की जगह पे माइनस सिक्स रखेंगे, फोर ए ऐसे ही रखेंगे और x की जगह पे क्या रखेंगे दोस्तों टू, और ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, और यहाँ से बस हम टू लेंगे, फोर ए ऐसे ही रखेंगे। और दोस्तों अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ तो ये एटीन आएगा और ये क्या हो गया दोस्तों फोर ए। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमें क्या चाहिए दोस्तों, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। भाई लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम चाहिए, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम इसके पहले वाला लेक्चर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इसके पहले वाले लेक्चर्स में बताया हूँ फोर ए होता है और फोर ए का आंसर तो अपने को डायरेक्ट पता है। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एटीन यूनिट्स हो गया। अब चलते हैं दोस्तों आगे की क्वेश्चन की ओर। Yes, question number 11। Question number 11 को अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है। Find the area of triangle. Yes, triangle यहाँ पे आ गया, form by the line joining the vertex of parabola something. Parabola हमें दिया है दोस्तों x square which is equal to twelve y, equation number first. Comparing above equation with x square which is equal to four b y. दोस्तों ये स्टैंडर्ड पैराबोला मैंने आपको सिखाया है इसके पहले। तो यहाँ पे अगर मैं फोर बी वाई से कंपेयर करूंगा तो twelve then b which is equal to four से डिवाइड करके आंसर थ्री। तो ये आपको एक चीज क्लियर होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है पता है, end points of latus rectum. तो ऐसे केस में सबसे पहला काम आ जाता है कि डायग्राम ड्रॉ होना चाहिए। अगर डायग्राम आपका प्रॉपर ड्रॉ है तो आपको बहुत सारा आइडिया आ जाता है। अब देखो दोस्तों स्क्वायर कहाँ पे है, एक्स स्क्वायर है, मतलब हमारा पैराबोला एक्स एक्सिस को टच होगा, मतलब ये पैराबोला, मतलब ये जो पैराबोला है दोस्तों वो हमारा एक्स एक्सिस को टच होता हुआ जाएगा, मतलब ये हमारा पैराबोला ऐसा है। अब पैराबोला हमारा ऐसा है, आपको पॉइंट भी पता होना चाहिए वन है, ये टू है और ये थ्री है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे b का वैल्यू मुझे थ्री पता चल गया, तो मुझे पता है कि b का वैल्यू थ्री है, तो यहाँ से अपना लेटस रेक्टम जाएगा थ्री पे से, थ्री पे से लेटस रेक्टम जा रहा है। और देखो ये जो end points of latus rectum है ये भी आपको पता होना चाहिए। देखो दोस्तों इसका ये देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आप निकाल सकते हो। सबसे पहली चीज यहाँ पे जो x है वो प्लस है और x का वैल्यू यहाँ पे क्या होता है दोस्तों टू बी, और यहाँ पे टू बी, और यहाँ पे जो x है इस साइड में x माइनस होता है। यहाँ पे जो b है और यहाँ पे भी b प्लस आएगा क्योंकि ऊपर साइड में b प्लस होता है। तो ये आपको end points of latus rectum हो गया। अब दोस्तों इसके अंदर जो ट्राइंगल फॉर्म हो रहा है, देखो एक तो ये है लाइन और लेटस रेक्टम की वजह से देखो यहाँ पे ये देखो, ये देखो ट्राइंगल फॉर्म हो रहा है। इस ट्राइंगल का हमें क्या करना है दोस्तों, एरिया निकालना है। बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। यहाँ पे देखो मैं पी एल ले ले रहा हूँ, इस पॉइंट को पी, इस पॉइंट को एल और इस पॉइंट को ओ। अगर जब भी आपको निकालना है इसका area, area of triangle O P L which is equal to, आपको पता है कभी भी अगर ट्राइंगल ऐसा वाला है, मतलब इनडायरेक्टली ये 90 का मार्क है, तो half into base into height आएगा दोस्तों, half into base into height. क्या बात है सर, यहाँ पे तो ज्योमेट्री भी सॉल्व हो रहा है। हाफ इंटू यस बेस क्या, और भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, और प्रदीप गिरी कॉलेज एंड स्कूल हमारा जो एप्लीकेशन है उसे भी आप डाउनलोड कर लो। ट्वेल्थ का वहाँ पे पेड कोर्सेस आपको मिलेगा। बेस क्या है दोस्तों, बेस की अगर बात करें तो क्या आएगा दोस्तों, पी एल, और हाइट की अगर हम बात करें तो हाइट यहाँ पे कुछ पॉइंट लेना होगा, ओ एम, ओम ओम। अब देखो दोस्तों हाफ, यस पी एल कितना है दोस्तों, पी एल, हाँ पी एल मतलब दोस्तों लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम है। देखो ये लेटस रेक्टम है ना, तो अगर मैं यहाँ पे निकालूँ तो यहाँ पे अगर मैं लिखूँ length of latus rectum which is equal to four B, चाहिए तो उसका नाम पहले लिखो, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या है दोस्तों, पी एल, और वो फोर बी आएगा इस वाले में, और वैसे वाले में फोर ए आता है, अगर आपने देखा होगा मेरा प्रीवियस लेक्चर। तो four into three which is equal to twelve units, तो ये लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम मिल गया। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ओ से एम का जो डिस्टेंस है वो थ्री है, कितना है दोस्तों, थ्री यूनिट्स। अगर आपको चाहिए तो जीरो कॉमा थ्री और यहाँ पे जीरो कॉमा जीरो थ्री डिस्टेंस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये ट्वेल्व है और ये थ्री है और ये सिक्स, तो यहाँ पे फाइनली दोस्तों एटीन स्क्वायर यूनिट्स आएगा क्योंकि एरिया की बात हो रही है। और दोस्तों अगर आपको end points of latus rectum निकालना है तो आप निकाल सकते हो। यहाँ पे देखो बी की जगह पे बी का वैल्यू रख दो तो माइनस सिक्स आएगा, माइनस सिक्स कॉमा थ्री और सिक्स कॉमा थ्री, तो आप निकाल सकते हो। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को अगर हम देखने की कोशिश करें, if the parabola parabolic reflector is 20 centimetre in diameter. हाँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बिना डायग्राम के नहीं सॉल्व हो सकता। देखो एक पैराबोलिक रिफ्लेक्टर है, मैं इसको इधर ही अज्यूम कर रहा हूँ, ये पैराबोलिक रिफ्लेक्टर है और दोस्तों ये 20 सेंटीमीटर इन डायमीटर है, तो समझो ये इसके बीच में है, यहाँ पे कहीं पे मैं इसका डायमीटर कंसिडर कर ले रहा हूँ, तो ये 20 सेंटीमीटर है, तो ऊपर वाला 10 सेंटीमीटर, नीचे वाला 10 सेंटीमीटर, इस तरह से हो जाएगा। एंड 5 सेंटीमीटर इन डीप, इसका डीप कितना है दोस्तों, डीप मतलब ये वाला पार्ट, तो ये क्या आएगा 5 centimetre. Find its focus, focus हमें फाइंड आउट करना है। फोकस मतलब अपने को इनडायरेक्टली ये फाइंड आउट करना है ए कॉमा जीरो, तो हमें फोकस फाइंड आउट करना है। फोकस ही का मतलब क्या होता है दोस्तों, ए कॉमा जीरो यहाँ पे, तो ये अपने को क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है। अब देखो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ ये है कि यहाँ पे का जो भी ये पॉइंट है, एक पॉइंट अपने को क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे एक पॉइंट ले रहा हूँ, इस पॉइंट को अगर मैं कंसिडर करूँ तो देखो ये वाला अगर आप पॉइंट यहाँ पे कंसिडर करोगे, समझो यहाँ पे मैं एक पॉइंट ले रहा हूँ एल, और अगर समझो मैं फोकस पे से को क्या जाता है दोस्तों, लेटस रेक्टम जाता है, आपको पता है। और अगर सपोज मैं ये देखो ये वाले पॉइंट को अगर समझो ये लेटस रेक्टम नहीं भी है, तो अगर समझो आप ये डिस्टेंस के अकॉर्डिंग अगर ये पॉइंट निकालना चाहते हो तो भी आप निकाल सकते हो। तो अगर ये डिस्टेंस के अकॉर्डिंग ये देखो ये एक्स कितना है दोस्तों, फाइव है, और ये कितना है दोस्तों, टेन है, तो ये क्या हो गया दोस्तों, फाइव कॉमा टेन। और ये पैराबोला आपको पता है दोस्तों। अब देखो दोस्तों यहाँ पे गिवन पैराबोला, हमारा पैराबोला क्या आ सकता है, अगर हमने ये डायग्राम लिया है तो पैराबोला क्या हो जाएगा, y square equal to four a x, ये वाला। और वो कौन से पॉइंट से पास हो रहा है, फाइव कॉमा टेन। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, ऐसा लिख सकते हो, point L five comma ten lies on parabola. Parabola पे ये पॉइंट क्या कर रहा है, लाई कर रहा है। तो देखो ये x है और ये क्या है दोस्तों, y। तो y की जगह पे टेन का स्क्वायर, फोर ए, x की जगह पे फाइव। अब ये क्या हो जाएगा दोस्तों, टेन इंटू टेन या तो हंड्रेड लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, हंड्रेड। और यहाँ से अगर करोगे तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी, तो दोस्तों यहाँ पे ए का जो वैल्यू है वो कितना मिला, फाइव।
मेन मेरा फोकस है दोस्तों ए निकालना, बाकी मेरा कुछ भी फोकस नहीं है। और फोकस ही फोकस को फाइंड आउट कर देगा। तो फाइनली हमें क्या करना है दोस्तों, फोकस निकालना है। तो फोकस क्या होता है, ए कॉमा जीरो। ए का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों, फाइव कॉमा जीरो। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे हमें फोकस हमारा मिल गया, कितना है दोस्तों, ए कॉमा जीरो। तो ये हमारा क्या है दोस्तों, फोकस है। तो ये हमने क्या कर दिया दोस्तों, फाइनली फाइंड आउट कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यस, अब देखो दोस्तों question number 13, find the coordinate of focus. हमें फोकस का कोऑर्डिनेट निकालना है, वर्टेक्स फाइंड आउट करना है and equation of directrix find out करना है and the axis of parabola, और पैराबोला हमें दिया है। तो देखो y equal to x square minus two x plus three. अब ऐसे केस में मैं क्या करूँगा पता है, ये x square minus two x है, ये थ्री को वैसे वहाँ नहीं ले सकता। पहले मुझे क्या करना है पता है, इसको ना होल स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि अगर आप देखोगे पैराबोला हमेशा स्क्वायर फॉर्म में रहता है, तो होल स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, एक सिंपल सा फंडा बता रहा हूँ। B square upon four a ले लो, ये वाला इक्वेशन ना, इसमें बी का वैल्यू क्या है माइनस टू का स्क्वायर, फोर ए का वैल्यू क्या है वन, तो ये क्या आएगा four divide by four which is equal to कितना आएगा दोस्तों वन। अब दोस्तों ये क्या हो जाएगा y equal to x square minus two x, ये स्टार्टिंग का बस दो लिखना है, फिर ये वाला पार्ट लिखना प्लस वन, और यहाँ प्लस थ्री है, प्लस वन लिखा तो इसको माइनस वन से बैलेंस कर दिया। देन y इक्वल टू ये x, यहाँ पे साइन क्या है दोस्तों माइनस, यहाँ पे क्या है दोस्तों वन, ये किसका स्क्वायर है x का, वन किसका स्क्वायर है वन का, होल स्क्वायर आप लिख सकते हो, plus minus minus three minus one two. And दोस्तों नेक्स्ट केस में आप y यहाँ पे ले लो और ये x माइनस वन का स्क्वायर हो गया। और अगर आपको बहुत अच्छे तरीके से लिखना है तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हो। देखो मैं इस तरह से लिख रहा हूँ, पहले x वाला टर्म और फिर मैं क्या लिख रहा हूँ दोस्तों y माइनस टू वाला टर्म। और दोस्तों अगर मैं ध्यान से अच्छे से अगर मैं चीज़ों को लिखने की कोशिश करूँ तो मैंने यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट लिख दिया है। अब दोस्तों अगर मैं कंसिडर करूँ तो इनडायरेक्टली ये x है, तो x इक्वल टू क्या हो गया x माइनस वन, और ये इनडायरेक्टली क्या है दोस्तों y है, तो y इक्वल टू क्या हो गया y माइनस टू। अब मैं अलग अलग कंडीशंस का यूज करूंगा और आंसर्स निकालने की कोशिश करूंगा। Coordinate of focus, coordinate of focus अगर मुझे निकालना है तो अब देखो यहाँ पे ये पैराबोला कौन सा है दोस्तों, देखो ये वाला पैराबोला है x square which is equal to four b y, ये वाला पैराबोला है दोस्तों। तो ये वाले पैराबोला के अकॉर्डिंग डायग्राम कैसे आएगा दोस्तों ये, और यहाँ पे आपको पता है लेटस रेक्टम जाएगा तो फोकस क्या होगा दोस्तों जीरो कॉमा बी। मैंने आपको लेक्चर नंबर फर्स्ट में बताया, तो आपको पता है जीरो कॉमा बी। तो अगर आप फोकस सॉल्व करने जाओगे तो फोकस में पहला कोऑर्डिनेट किसका होता है एक्स का, तो पहला वाला क्या आएगा? ज़ीरो, और दूसरा वाला कैपिटल वाई किसका आएगा दोस्तों? बी आएगा। अब आपको पता है एक्स का वैल्यू क्या है दोस्तों? X minus one equal to zero, Y का वैल्यू क्या है? Y minus two equal to B का वैल्यू कितना है? बी का वैल्यू हमें पता है, वैल्यू ऑफ बी, तो हाँ वैल्यू ऑफ बी हमें यहाँ पे दोस्तों, जो हमें बी का जो वैल्यू है दोस्तों वो नहीं पता है, तो मैं क्या करूँगा पता है, अगर समझो मैं यहाँ पे निकाल सकता हूँ, देखो यहाँ पे ये पूरा का पूरा मैंने क्या ले लिया y, ये पूरा का पूरा मैंने क्या कर दिया x ले लिया, तो यहाँ पे फोर बी आएगा, तो four b which is equal to, यहाँ पे दोस्तों कुछ नहीं है तो वन, तो बी इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों वन बाय फोर। देखो मैं इनडायरेक्टली इस वाले इक्वेशन को मैंने इस तरह से कन्वर्ट कर दिया, x square which is equal to four b capital Y, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फोर बी को मैंने यहाँ के वन से कंपेयर किया तो b equal to one by four, तो दोस्तों x which is equal to one और y which is equal to one by four plus two, one by four, four two ज़ा एट, नाइन बाय फोर। तो दोस्तों यहाँ पे हमें x which is equal to one मिला और y which is equal to nine by four मिला, तो ये भी पार्ट हो गया। अब दोस्तों अगर हम आगे की ओर बढ़े आ, तो दोस्तों कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस, फोकस का हमें कोऑर्डिनेट यहाँ पे हमने अगर निकालना है तो हमने उस वाले इक्वेशन के हेल्प से हमने ये वाले पॉइंट्स को क्या किया, फाइंड आउट किया। अगर आप लिखना है तो आप लिख सकते हो जीरो कॉमा समथिंग, देखो वन बाय फोर है। अब चलते हैं दोस्तों आगे, आगे हमें क्या निकालना है, वर्टेक्स निकालना है, देन इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। एक मिनट कोई आया है थोड़ा बात कर लो। ओके चलो बात हो गया। अब देखो दोस्तों हमने ये फाइंड आउट कर दिया। अब हमें आ, क्या फाइंड आउट करना है पहले मैं लिख दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस, अगर मैं यहाँ पे कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस अगर लिखने की कोशिश करूँ तो देखो दोस्तों मेरा यहाँ पे x का वैल्यू कितना है वन और ये कितना है दोस्तों नाइन बाय फोर, तो ये हमारा आंसर आएगा। अब देखो दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में मैं जा रहा हूँ। अब नेक्स्ट इन्होंने क्या बोला है, कोऑर्डिनेट ऑफ फोकस के बाद वर्टेक्स। अब यहाँ पे अगर मैं वर्टेक्स की बात करूँ तो दोस्तों इस पैराबोला का वर्टेक्स क्या होगा, तो आपको पता है वर्टेक्स मतलब जहाँ पे पैराबोला इंटरसेक्ट कर रहा है, तो x equal to zero y equal to zero, पर हम कैपिटल फॉर्म में लेंगे x equal to zero y equal to zero. अब x को हमने क्या लिया है, आपको पता है x इक्वल टू हमने क्या अज्यूम किया है x माइनस वन, और y इक्वल टू क्या है y माइनस टू, तो ये क्या है दोस्तों y minus two equal to zero, then small x which is equal to one and small y which is equal to two, तो ये भी हो गया। अब यहाँ पे ये वर्टेक्स हो गया समथिंग। अब ये हमें पता चल गया कि हमारा कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टेक्स जो है वो हमारा क्या आएगा दोस्तों वन कॉमा टू। अब नेक्स्ट इसके अंदर क्या क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, नेक्स्ट पूछा है दोस्तों इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रीज। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट है इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स।
अब इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स या डायरेक्ट्रिक्स जो भी है, अब देखो दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगा और आपको पता है कि यहाँ पे b जो है नीचे साइड पे माइनस होता है, तो capital B which is equal to minus B होगा। तो यहाँ पे आपको पता है capital B which is equal to minus B, अगर आप चाहिए तो इसको यहाँ पे लोगे तो plus B which is equal to zero है। इसलिए प्रीवियस लेक्चर्स मेरा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगर आप बहुत अच्छे से अपनी चीज़ों को कवर करना चाहते हो। अब देखो कैपिटल वाई मतलब क्या है दोस्तों, वाई माइनस टू है, और बी मतलब क्या है दोस्तों, one by four equal to zero है। एक बार चेक कर लो बी इक्वल टू क्या है, वन बाय फोर। अब आप इसे सॉल्व करो पूरे इक्वेशन को, अगर आप चाहो तो फोर से मल्टीप्लाई कर दो तो फोर वाई ये एट हो जाएगा, और यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा, ये प्लस वन ऐसे ही रहेगा equal to zero, then four y minus seven equal to zero, then four y equal to seven, then y equal to seven by four. तो ये हमारा क्या हो गया दोस्तों, इक्वेशन ऑफ क्या हो गया दोस्तों, डायरेक्ट्रिक्स। एंड दोस्तों इसके बाद लास्ट हमें जो पूछा है दोस्तों, क्या पूछा है, एक्सिस। अब देखो दोस्तों यहाँ पे, अब यहाँ पे अगर इक्वेशन ऑफ एक्सिस की अगर मैं बात करूँ तो एक्सिस क्या है इसके अंदर दोस्तों, जो बीच में से जा रहा है, बीच में से जा रहा है मतलब वाई एक्सिस है। वाई एक्सिस का इक्वेशन क्या है दोस्तों, x equal to zero, x क्या है दोस्तों, x minus one equal to zero, and small x which is equal to one. तो फाइनली हमने सभी चीज़ों को फाइंड आउट कर लिया और थोड़ा सा ये अतरंगी सा क्वेश्चन था बाकी क्वेश्चंस के कंपैरिजन में। अब दोस्तों चलते हैं आगे के क्वेश्चन की ओर, और यहाँ पे देखो क्या लिखा है, find the equation of tangent to the parabola something. अब देखो दोस्तों y square equal to twelve x, पहली चीज़ तो हमेशा याद रखा करो, बस इसको कंपेयर कर दो। अब देखो मैं y square equal to four a x से कंपेयर करूंगा तो four a which is equal to twelve हो जाएगा, तो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा दोस्तों, थ्री। पहला पार्ट तो क्लियर। अब पहला पार्ट अगर क्लियर हो गया तो दोस्तों आप क्या करेंगे, हमें क्या इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना है दोस्तों। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालने के लिए हमें एक फॉर्मूला यूज करना है, एम एक्स। देखो y equal to m x आपको याद है, बस यहाँ पे ए एम याद रखो। स्ट्रेट लाइन आपने पढ़ा होगा तो y equal to m x आपको पता है, बस यहाँ पे ए एम, ए एम मॉर्निंग का ए एम, देखो मॉर्निंग के टाइम पे ही मैं लेक्चर बना रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे अब आपको क्या करना है, अलग अलग वैल्यूज पुट करना है। ये देखो ये x है और ये क्या है, y है, तो y कितना है दोस्तों फाइव, m ऐसे ही रहेगा, x कितना है दोस्तों टू है, a कितना है दोस्तों थ्री है और m। तो देखो मैंने यहाँ पे सभी वैल्यूज को रख दिया, फाइव यहाँ पे दोस्तों x टू और ए थ्री। फाइनली ये क्या हो जाएगा फाइव, ये क्या हो जाएगा टू एम, ये क्या हो जाएगा थ्री एम। पूरे इक्वेशन में एम से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये क्या आएगा टू एम स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा दोस्तों थ्री।
पूरा इक्वेशन m से मल्टीप्लाई होने के बाद ये क्या हो जाएगा दोस्तों, two m square minus five m plus three which is equal to zero. अब दोस्तों ऐसा नंबर चाहिए जिसका मल्टीप्लाई करके टू थ्री जा सिक्स हो रहा है और उसी नंबर का प्लस करके हमें फाइव चाहिए, तो थ्री टू जा आएगा, थ्री टू जा, और यहाँ पे minus plus minus minus m m. ये आपने सॉल्व किया होगा। देखो ये साइन पहला वाला है, दोनों को रीड करो, दूसरा वाला साइन लिखो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे टू एम स्क्वायर है माइनस थ्री एम, ये टेंथ में एट में भी सॉल्व किया है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर ये दोनों को सॉल्व करोगे तो एम बाहर आएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा टू एम माइनस थ्री, यहाँ पे टू एम माइनस थ्री। Then दोस्तों ये एम है, m minus one one time लिखो और टू एम माइनस थ्री। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ तो m minus one equal to zero, two m minus three equal to zero, m equal to one, two m equal to three, m equal to three by two और एम इक्वल टू वन। तो यहाँ पे दोस्तों दो वैल्यूज हमें मिले हैं एम का। एक्चुअल में हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है दोस्तों, हमें देखो हमने इस वाले इक्वेशन से स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल लिया, हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट चाहिए दोस्तों पैराबोला का। तो दोस्तों देखो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट कैसे निकालेंगे, तो फॉर्मूला क्या है, y minus y one equal to m x minus x one. इसके लिए अलग फॉर्मूला यूज होगा, इसके लिए अलग होगा। मैं एक अप्लाई करता हूँ, आप दूसरा खुद से सॉल्व करना। चलो मैं इसका सॉल्व कर दे रहा हूँ, ये वाला तो सिंपल है। तो देखो y, वाई वन क्या आएगा दोस्तों, जो आपको पॉइंट दिया है, तो क्या आएगा फाइव, एम मैं ये जानबूझ के ले रहा हूँ कि आपको डिफिकल्ट ना हो, एक्स माइनस एक्स वन क्या है दोस्तों टू। अब देखो ये टू यहाँ पे आएगा तो क्या हो जाएगा वाई माइनस फाइव और ये थ्री एक्स माइनस टू, तो ये क्या हो जाएगा टू वाई माइनस टेन। अब दोस्तों ये देखो ये थ्री एक्स है माइनस टू वाई है माइनस सिक्स है प्लस टेन है इक्वल टू ज़ीरो, ये three x minus two y plus यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर। तो ये पूरा का पूरा हमारा क्या हो गया दोस्तों इक्वेशन, और बहुत ही अच्छे तरीके से हमने ये पूरा का पूरा पार्ट क्या कर दिया दोस्तों सॉल्व कर दिया। उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पार्ट आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। अब मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। बस ऐसे ही पढ़ते रहो और बहुत ही अच्छे से मैंने ये पूरा का पूरा लेक्चर लिया दोस्तों। जय हिंद। याद से नीचे अच्छा कमेंट करना।